कापना संतान के सुख से बंचित है अबहिने संपर्क करी विंद शेत्र के विख्यात पहिल टेस्ट्यू बेबी सेंटर से महिला से संबंधित कौनो गंभीर समस्या के खाते संपर्क करी प्रते दिन पुराना तीर्थ मेमोरियल अस्पताल खुटे ही रिवा संपर्क करी सके थे आठ आठ दो एक शून्य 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 चार एक छे पर या सून्य साथ छे छे दो तीन पाँच दो चार पाँच एक पर डॉक्टर बीना मिश्रा स्त्री रोग एबम बाजपन विसेसक जिसे प्रथम आईवी अफ क्लीनिक आईवी अफ मौट चतकनी की लेजर हैचिंग के उपयोग अधिति बिद्वान बेहत प्रसन्न है क्योंकि आज अनूठी सौगात प्राप्त होने जा रही है अतिति बिद्वानों को जोड़दर तालियों के साथ करतल ध्वनी के साथ पूरे प्रदेश के अतिति बिद्वान स्वागत करें हमारे यश्वा सुवी मुख्यमंत्री जी का जो कि आज अनुठी सौगात देने आपको मारदर्शन प्रदान करने और आपके कारियों को सरहाने के लिए हमारे बीच पधारे हैं साथी साथ उच्छ सिक्षा मंत्री डॉक्टर मुहन यादव जी माननेशी सुल्तान सिंग शिखावत जी माननेशी रमेश अंदर शर्मा जी हमारे बीच पधारे हैं आपका भी इर्दैसे स्वागत करते हैं अभी नंदन करते हैं सिक्षा के शेतर में अपनी सेवाएं देकर अथीती विद्वान महतभून भूमी का निभार रहे हैं बहुत-बहुत स्वागत है माननेशी मुख्य मंत्री जी का आज के इस कारेक्रम में और जैसा कि हमें ग्यार्थ हैं हमारी भारती परंपरा है किसी भी कारेक्रम की शुरुवात में सबसे पहले माननेशी मुख्य मंत्री जी आप सभी का अभी नंदन कर रहे हैं निभीदन करेंगे माननेशी मुख्य मंत्री जी से माननेशी सिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी से कि दीप प्रजवलित कर कारेक्रम का शुभार करें एवं समाननी आतिती कनों से भी निवीदन है कि वेक्रप्या दीप जोती नमस्तुते की शाक्ष्वत परंपरा को निभाए शुभम भवतु कल्याणम आरोग्यम पुष्टी वर्थनम आत्मत्त्व प्रभोथाए दीप जोती नमस्तुते आज पूरे प्रदेश भर के अतिती विद्वानों को सौगात देने के लिए माननी मुख्यमंत्री जी का शुभागमन समानी अतिती कन दीप प्रज्वलित करते हुए मानी डॉक्टर मोहन यादर जी, माननी श्री शिफ कुमार चौबे जी, अध्यक्ष सामान वर गायोक, माननी श्री सुल्तान सिंग शिखावत जी, माननी श्री रमेश शंद्र शर्मा जी, सभी समानी अतितिकन दीप रचलित कर आज के कारिकरम का शुभारम कर रहे हैं आदर समाज के निर्मान के लिए सिक्षित युवा सबसे महतपून है और सिक्षित समाज के निर्मान के लिए सिक्षको और अतिति विद्वानों का सबसे महतपून योगदान है प्रिदे से हम स्वागत करेंगे अभिनांदन करेंगे माननी मुख्यमंत्री जी का एवं समाननी अतिती गणों का और जैसा कि हमारी एक और अनुछी परमपरा है अतिती देवो भवा की स्वागत के क्रम में सबसे पहले निविदन करेंगे मध्यप्रदेश के उच्छी सिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी से किवे हमारे कारिक्रम के मुख्यतिती मानिनी मुख्य मंत्री जी का पुष्प कुछ से स्वागत करें और हम भी जोर्दार कालियों से स्वागत करें अभिनंदन करें यशिस्वी मुख्यमंत्री जी मानिनीशी शिवरा सिंग चोहान जी का साथी निवीदन अपर मुख्य सचेव तक्नीकी सिक्षा श्री मनुश्री वास्तव जी से कि वे पुष्प गुच के साथ हमारे कारेक्रम के मुख्य थिती मानिनी मुख्य मंत्री जी का स्वागत करें निवीदन अपर मुख्य सचिव उच्छ सिक्षा श्री केसी गुपता जी से कि वे पुष्प गुच के साथ मानिनी मुख्य मंत्री जी का स्वागत करें तालियों के साथ स्वागत करें हमारे यसस्वी मुख मंत्री जी का और अब हम निवेदन करेंगे आयुक्त उच्च सिक्षा श्री कर्मवी शर्मा जी से कि वे उच्च सिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी का स्वागत करें करतर ध्वरी बश्ती रहनी चाहिए सम्मानने अतिती गणों के लिए श्री अनिल राजपूर जी स्वागत करें मानने श्री शिफ कुमार चौबे जी का निविदन श्री जी आर गांगले जी से कि वे मानने श्री सुल्तान सिंग शिखावत कैबिनेट मंतरी दर्जा प्रात का भी पुष्पगुच के साथ स्वागत करें निविदन श्री धीरेन शुकला जी से कि वे रमेश चंदर शर्मा जी कैबिनेट मंतरी दर्जा प्रात का पुष्पगुच के साथ स्वागत करें और अब अतिती विद्वान एवं अतिती व्याख्याता के पदादिकारी गर्ण एक गज माला से माननी मुख्यमंत्री जी का स्वागत करेंगे मंच पर हम आमंत्रित करते हैं डॉक्टर सुर्जीत सिंग बदोरिया, डॉक्टर बीयल दोहरे, डॉक्टर देवराज सिंग, डॉक्टर गीता सिंग, डॉक्टर दीपिका तिवारी, डॉक्टर पार्वती व्यागरे, रिशव, मनीश और दिनेश जी को भी मंच पर आमंत्रित करते हैं और जिनका नाम पुकारा गया है कृप्या वही मंच पे रहें ये उत्सा के पल हैं उत्सव के पल हैं सभी अतिती विद्वानों के लिए और जिसको संबोधित करने के लिए माननी मुख्य मंत्री जी हमारे बीच पढ़ा रहे हैं और अतिती विद्वान गणों के पददी कार पूरी उत्सुक्ता से उनका स्वागत कर रहे हैं बहुत-बहुत धन्यवाद कारिक्रम में आगे बढ़ते हुए निवेदिन करना चाहेंगे उच्छ सिक्ष्या मंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी से कि वे स्वागत उद्बोधन देने की गृपा करें जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें डॉक्टर मोहन यादव जी का और निवेदिन करते हैं उनसे कि वे स्वागत उद्बोधन देने की गृपा करें स्वागत की बेला को यहीं समाग करते हैं और अब विनर्म निवेदन उच्छ सिक्ष्या मंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी से कि वे स्वागत भाशन देने की गृपा करें जोड़ार तालियों के साथ स्वागत करते हैं डॉक्टर मोहन यादव जी का की और निवेदिन करते हैं कि वे स्वागत भाशन देने की गृपा करें आज का दिन मैं उच्जेन से आता हूँ और भाई सब भी मानी मुख्यमंद्री जी उच्जेन से आये बाबा महाकाल की नगरी से जोड़दार तालिया बजाईए आज साही सवारी निकल रही उच्जेन में और बाबा महाकाल में अटूट स्रद्धा आस्था के कारण से हमारे लिए आज का दिन अविश्वर्ण हो गया एतियासिक हो गया है आतिती विद्वानों की द्रप्शी से भी हम सब जानते हैं और कैसा सुखत सैयोग है बाबा महाकाल की नगरी से आते हैं आटूट आस्था भी है और हमारा ये जो राज चल रहा है वो भी शिव का राज चल रहा है हम सब आपके माध्यम से वो जो हमारे मन में उदारता है मानी मुख्यमंद्री जी की जो भावना है सबी छेत्रों में समान रूप से प्रदेश उन्नती करता जाए आगे बढ़ता जाए समान रूप से जीवन की जो जो जरुवते हैं उसकी पूर्ती भी करता रहे मैं आपने इस उच्चिक्षा इवाग में आज की इस पंचायत में विश्वश रूप से आप सब के माध्यम से एक बार खड़े होकर के जोड़दार ताली बजा के मानी मुख्यमंत्री का अविनंदन करें आज की साद्विती पंचायत को ले करके सचवानों मित्रों आपके माध्यम से मानी मुख्यमंत्री ने जो संकल पर लिया था हम सब जानते कई सारे ट्वीट कई प्रकार की आपकी अपनी वो यह कठिन यातरा रही है पुराने काल के समय में लेकिन मैं इस बात की गैरेंटी देता हूँ कि हमारे मानी मुख्यमंत्री वो सारे हिसाब रखते हैं जिसके माध्यम से सब के जीवन की कठनाईयों को दूर कर सके और आज के इस अउजर पर हम सब सोभाग की साली हैं में खास कर उच्छिक्षा मंत्री होने के नाते से आपका ये दर्द भी जानता था माने मुख्यमंदर जी के निर्देश थे जब सर ही विवस्ता है ठप ऐसे में आती थी विद्वानों को भी क्यों बुलाना चाहिए विभाग की तरफ से भी ये प्रस्न खड़ा हुआ कि हम घर बेटे तनका केसे देंगे लेकिन ये मानी मुख्यमंदर जी का ही रधाय है उन्ने का मोहन जी अपने को किसी को बेरोजगार न ही मानता हूं कि और वो दिने के आज आज का दिने हमारे पास लगातार उच्ठीक्षा इवाग ने एक के बाद एक कित्रे प्रमूंक और ठोस्क निर्णे किए जिसके करण से पूरे देश में उच्छी शिक्षाई वाग हमारे अगरगंडी देश के पांच राज्यों में से एक उच्छी शिक्षाई वाग आप सबके करण से आपके कुशन नेत्रों तुम्हें आगे बढ़ा है नई शिक्षानीति के माध्यम से नंबर वन की स्तिधी मे हम आएं जिनने सबसे पहले नई शिक्षानीति मानी नरेंद मोधी जी की सरकार द्वारा 2020 की जो हमारे सबके सामने ड्राफ्ट आये था आज मॉडल राज्य के नाते से हमारा अपना प्रदेश आगे बढ़ा है मुझे इस बात की प्रसनता है कि लगबक 10,000 प्राध्यापो खुले हैं और 54 नए माविध जहले में हमारे अपने अतिति विद्वानों के माध्यम से हमने हर जगे हर प्रकार की सुईदा देने का प्रयास किया मुझे इस बात की प्रसनता है हमारे अतिति विद्वानों ने कई बार अलग-अलग प्रकार से ग्यापन भी दिये कहा भी कि हमारे अपने लिए ये खास करके अतिती विद्वानों के लिए ये जो योगिता न्यूंता में वो सारी हासिल करते हैं लेकिन इनके जो अपने कई प्रकार के आउशकता है मानी मुख्यमंद्री जी के सामने मैं आपके पक्षी बात कहता हूँ कि हमारे जितने अतिती विद्वाने वो सारी योगिता रखते हैं मानी मुख्यमंद्री जी तो आप ऐसा कुछ करिए जिसके माद्यम से इनके आने वाले समय में इनके द्वारा की गई इस विभाग में सिवा का भी हम ठीक से मुल्यांकन कर पाएं मुझे इस बात की प्रसनता है आपकी उदार्दा के करण से ये सारे यहां मौजूद है इनके लिए जो वेतन है वो वेतन की विवस्था है वो मान दे भी बढ़ना चाहिए ये भी डिमांड मैं आपसे करता हूँ ताकि अपने सम्मान जनक तरीके से अपना जो नाम है अतिती विद्वान वो अतिती विद्वान की विद्वत्ता के नाते से एक सम्मान जनक तरीके से इनको वेतनमान भी मिलना चाहिए एक कठनाई इनके सामने ये भी है कि ये PSC में जा रहा है कई सारे लंबे समय से अपनी अलग-लग I.U. की मांग भी ये करते हैं तो I.U. सीमा भी बढ़ना चाहिए ताकि उसका लाब भी मिले ताकि PSC में जब जाए तो I.U. सीमा इनको अपने जो अभी पांच साल का ये कम पड़ती है इसको भी बढ़ने की मैं आपसे मांग करता हूँ साथी साथ कोशिस करता हूँ कि जनभागी दारी के माद्यम से भी जो अतिती विद्वान है ये जो फाले नोड आउट होने वाली संकट रहता है इससे भी इनको मुक्ती मिलना चाहिए ताकि ये अपने इस तरफर हमारे अपने जायरे में लेकिन इसके लिए सिस्टम ये है के हमारा अपना जो अभी तक का चलावा सिस्टम है जिसमें हम अपन रूप से इनके अपने आवेदन मंगाते हैं मैं आपसे तमाम प्रकार की संभावना तो भोते और मानी मुख्यमंद्री जब तक है वो सारे समझ से हल करेंगे मैं गैरेंटी ले सकता हूँ एक बार फिर मैं मानी मुख्यमंद्री जी का आपकी और से आभार मानता हूँ जिन्होंने ये पंचायद बुला करके हम सबको मोका दिया है एक बार फिर जोड़दार ताली बजा करके मानी मुख्यमंद्री जी की इस उदार रहता के लिए आज भी मानी मुख्यमंद्री जी ने कहा कि मैं उज्जेन से हूँ जब तक कारिकरम मत रोखना सबको भोजन पानी के प्रबंदन करा करके ये हमारा कारिकरम होना चाहिए कि जब कारिकरम होता है तो अंदर की आत्मा से होता है मैं आज अपनी विभाग की ओर से इस पूरे आईजन के लिए मानी मुख्यमंद्री का आपके माध्यम से अभिन्दन करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद भरत मता कीज़े बहुत बहुत धन्यवाद मानेनी उच्ची सिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी स्वागत भाशन के लिए और अब हम निवेदन करेंगे जिनको सुनने के लिए हम बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं हमारे कारेकरम के मुख्यातिति जो अपनी कर्थनी और कर्णी को साक्षाद करते हैं ऐसे यशस्वी मुख्यमंतरी जी काम स्वागत करते हैं और निवेदन करते हैं उद्बोधन के लिए भारत माता की अतिति विद्वानों की अब इसमें टकनीकी भी हो गए और कौन-कौन से रस्तों में कह रहे थे हम भी हैं हम भी हैं सब कीज़े हो आज इस कारिकम में हमारे बीच उपस्थित हमारे कर्मठ उच्छी सिख्षा मंतरी डक्टर मोहन यादब जी सामान बर्ग आयोग के हमारे अध्रक्ष सीसिप कुमार चौबे जी सुल्तान सिंग से खावज जी हमारे मदपेस असंग्छित सहरी ग्रामीन करमकार मंडल के अध्यक्ष रमेश चंद सर्मा जी मदपेस राजे कर्मचारी कल्यान समीती के अध्यक्ष हमारे मनू और केसी मनू स्रिवास्तप केसी गुपता देवराज जी, डाक्टर विजाराजोरिया जी, स्रीमती नीमा जी, सुर्जीच जी, बनवारी लाल जी, सुस्री लकसारी दाश जी, प्रिसपट सेरिया जी और मेरे सभी अतिति विद्वान, बहनों भाईयों, भांजें भांजियों बड़ी देर भईी नंद लाला बागी पंचाइट तों मैंने बुलाई, लाल परेड ग्राउंड पे लेकिन आप विद्वान हैं और बच्चों को सिक्षा देते हैं, इसलिए मैं आपको गुरू का दर्जा देता हूँ और इसलिए गुरूओं को मैंने आमंदर्द किया, मुख मंतरी निवास पे आप सब का हिर्दे से स्वागत है भाई मोहन जी विस्तार से बता रहे थे, कि आपने उच्च सिक्षा की मसाल को इतने वरसों तक जला के रखा और आप वही योगता रखते हैं, जो हमारे प्रोफेसर्स, लेक्चरर्स, ब्याक्षातागन रखते हैं और इसलिए हमारा कर्तब बेह के आपकी जिन्दगी में अनिश्चित्ता पूरी तरह से समाप्त की जाए मैं जहां जहां गया, आतिती विद्वान अलग-अलग इस्थानों पर मिले और जब मिलते थे तो कुछ मेरी बेहने और बेटियां भाबुक भी हो जाती थी मैं उनकी आँखों में आँसू भी देखे एक जगे का नाम भूल गया जब मैं गया कालेज भवन का साइध धार जिला था, मुझे एकदम याद नहीं आ रहा जिला मुझे भी धान नहीं आ रहा, लेकिन एक कालेज के भवन का उतगाटन करने गया तो मेरी दो बेहने जो अतिती विद्वान थी उनने मिलने की कौसिस की स्वाभाभी कुरूफ से उतकंटा होती, क्या आपन कैसे भी पकड़ लो, क्या आपन कैसे भी पकड़ लो वो आई है क्या आस्टा में भी और एक जग और भी यह खड़ी है साइट मैंने बड़ बाद में जब चाए पीने में प्रिंसिपल साब के कमरे पे गया तो इन दोनों को बलाके इनके सिर पे हाथ रखा था और उस दिन तेह कर लिया था कि आँखों में आसू नहीं रहने देंगे और इसलिए कुछ फैसले आज हम कर रहे हैं मैं बहुत लंबी चोड़ी बात नहीं करूंगा सार सार की बात करें एक तो सभी सास की महाविद्ध्यालों में कारिरत अतिति विद्ध्वानों को अब कारी दिवस के बजाए सीधे सीधे मासिक वेतन दिया जाएगा और वो पचास हजार रुपया तक का होगा अचा इसमें तकनीकी बाले भी सामिल माने अपने आपको और सास की सेवकों के समानित आपको अवकास की सुविद्धावी दी जाएगे एक अकादमिक सत्र में अपने महाविद्ध्याले के स्थान पर आप जो चाहेंगे आपके आसपास कोई महाविद्ध देह ले होगा वह स्थान अंतरण की सुवधा भी दी जाएगी अभी जब मैं आ रहा था तो फालेन आउट फालेन आउट अब ये फालेन आउट जो है उनको भी इन किया जाएगा उनको भी मौका देने का काम किया जाएगा उनको फिर से आमन तरण देंगे रिक्त पदों पर लेकिन हमारी जिन्दगी में और निश्चिता आए इसलिए मुझे लगता है कुछ कदम और उठाना जरूरी है आप जानते हैं यूसीजी के गाइट लाइन के कारण कुछ दिक्कते हैं लेकिन उसमें से भी हम रास्ता निक जाल रहे हैं एक तो आती थी विद्वानों और व्याख्यातों के लिए अभी ये व्यवस्था नहीं है मैं प्येस्टी की परिक्षा में संसोधन करके 25% पद आरक्षित करूंगा उसमें कुछ प्रिक्रियात के मत हमको फेर बदल करना पड़ेगा उसके मैं निर्देश दूँगा और अभी आपको प्रितिवर्स चार और अधिक्तम बीस इतनी नमबर दिये जाते ना अतिरिक्त और पेपर टोटल होता है कितने का नो सो का होता है और इसलिए ये थोड़ा कम लग रहा है मुझे इसको बढ़ाके अधिक्तम दस प्रिस्ट अंक तक दिये जाएंगे उसकी दवस्ता हम बनाएंगे ताकि अधिक्तम सामिल हो सके और एक बात और के अब कोई भी अतिति विद्वान व्याक्षाता जो लगातार पढ़ाने का काम कर रहा है उसको बाहर नहीं किया जाएगा ये इतना इतना बड़ा प्रदेश हमारा इतना बड़ा प्रदेश हमारा देश का दिल है मद प्रदेश अरे चार साले चार हजार लोगों को तो अपने दिल में समा ही सकता है और इसलिए हम ये व्यवस्ता बनाएंगे कि अब फालन आउट की नौबत ना आए लगातार हम काम करते रह सकें इसमें आई टी आई वाले भी बैठे आई टी आई वाले भी जो हमारे प्रवक्ता भी हैं ब्याक्षाता भी हैं सब है तो जो मैंने पचास जार की बाद तकनीकी के लिए भी कहीं वो लागू होगी बागी बाद भी लागू होगी और अदिधी प्रवक्ता भी हैं क्या कुछ या लग हैं कुछ क्या अदिधी प्रवक्त लग हैं अभी इनको कितना दे रहे हैं 14,000 हुआ है चौदा हुआ है 14,000 का अच्छब उनका प्रपोसल सर है कि आप बढ़ा किसल 20,000 तक कर FCS चलिए उनका भी बेतन बढ़ा के 20,000 रुपया किया जाएगा मान दें उनका मित्रों में आप सबको सुबकाम ना देता हूँ आज मुझे लगता है लंबी चोड़े भासन की जरूरत नहीं है सार सार की बात मैंने बोल दी आप सुखी रहो, आप निरोग रहो, आपका मंगल हो, आपका कल्यान हो और बच्चों के भविस को भी आप बहतर से बहतर बनाने के काम में जुट जाएं यही मेरी अपील है मैं सरकार नहीं, मैं सरकार नहीं परिवार चलाता हूँ और आप भी मेरे परिवार के अभिन अंग है इसलिए आप सब का हिर्दे से मैं स्वागत करता हूँ जाएए अब निश्चिंता के साथ बहतर सिक्षा देने के काम में आप लग जाएए आपकी चिंता हम करेंगे बहुत बहुत धनिवाद बहुत बहुत धनिवाद माननी मुख्यमंत्री जी अनुठी सोगाते आपने अर्थिती विद्वानों को दी है और आप आभार प्रस्तुती करण के लिए निवेदन करना चाहूँगी आपर मुख्य सचिफ तक्नीकी सिक्षा श्री मनुख्यमंत्री मुख्यमंत्री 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 कर लिया गया है सभी लोग अपने स्थान पर बैठ जाएं माननी मुख्यमंत्र जी आपके बीच पधा रहेंगे बीच का कॉरिडोर खाली कर दीजिए सभी विद्वान जनों से निवेदन है कि बीच का कॉरिडोर खाली कर दीजिए आज बहुत ही बड़ी सोगात माननी मुख्यमंत्र जी ने आपको भीट स्वरूप दी है अतिती विद्वानों और अतिती व्याख्यताओं की पंचायत में माननी मुख्यमंत्र जी ने आप सभी को संभोधित किया और कई सारी अनूठी घोशनाएं जिससे नया सवेरा आप अधिती विद्वानों की जीवन में आएगा आप सभी से निवेदिन है कृप्या बीच का कॉरिडूर खाली कर दें और आप लोग अपने स्थानों पर बैचे रहें माननी मुख्यमंत्र जी आपके बीच पधारेंगे निवेदिन आप से की विवस्ता बनाय रखने में सयोग करें और बीच का जो कॉरिडूर है उसको खाली छोड़ दे माननी मुख्यमंत्र जी आपके बीच पधारेंगे हिर्दे से हम दनिवाद देना चाहेंगे माननी मुख्यमंत्र जी को जिनोंने अनुची घोशना है की साथी में हमारे बीच पधारेंगे उच्च सिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी माननी शी शिफ कुमार चौबे जी अध्यक्ष सामाने वर गायोक माननी शी सुल्तान सिंग शिखावत जी अध्यक्ष मद्यप्रदेश असंगटित शहरी एवं ग्रामीन कर्मकार कल्यान मंडल माननी शी रमेश चंद शर्मा जी कैबिनेट मंत्री दर्जा प्राव्ट और विभिन संगो के पतदीकारी कर्ण जो मंच पर उपस्ति थे उनको भी धन्यवाद प्रप्या व्यवस्था बनाए रखें और सभी विद्वान जनों से निवेधन है कि बीच का कॉरिडोर खाली छोड़ दे अगर आप चाहते हैं कि माननी मुख्यमंत्री जी आपके बीच आए कि जो नहीं सम्झेओंगे तकनी की सिक्षा कही उसका मतला पॉल टेक्स्था मतला पॉल टेक्निक कालेज के बारे में भी कही और सभी आतिती विद्वानों के लिए अनुठी योचना, अनुठी घोशना है माननी मुख्यमंत्री जी ने कई और सभी के बीच हम उत्सव कमाहूल देख सकते हैं, बेहत उत्सुख है, बेहत प्रसन हैं सभी आतिती विद्वानजन, आतिती व्याख्याताओं की पंचायत में माननी मुख्यमंत्री जी ने, अगर आप चाहते हैं, माननी मुख्यमंत्री जी आपके बीच आए, तो कृपय अपने स्थानों पर बैठ जाए और बीच का कॉरिड़ोर खाली छोड़ दे, आज का दिन बहुत ही खास था, माननी मुख्यमंत्री जी ने, अनुची गोश्चनाएं की, अतिती विद्वानों और अतिती व्याख्याताओं के जीवन में एक नया सवेरा, एक नया बदलाव आया है, बहुत बहुत धनिवाद माननी मुख्यमंत्री जी का, माननी उच्छी सिक्ष्यम मंत्री जी का सम्मानी अतिती गणों का अनुठी सौगातों के साथ वे हमारे बीच बढ़ा रहें और अतिती विद्वानों को संबोधित किया उनके प्रयासों को सराहा आपकी महनत रंग लाई और निश्य थी आपके प्रयासों से गुडवक्ता फून सिक्षा कि और आगे ब सभी का विवादन स्रीकार कर रहे हैं और अपनी अनुठी योजनाओं से जंजन को लाबानवित करने के लिए निरंतर प्रयासरत है